प्रिय दर्शकों नमस्कार। आइए सुनते हैं आज के मुख्य समाचार। लोडिंग सर्किट में शून्य डेमोरेज शुल्क पर निष्पादन संवर्धन कार्यशाला आयोजित। SAIL राउरकेला इस्पात संयंत्र द्वारा आयोजित सत्रहवें ग्रामीण हॉकी टूर्नामेंट में लोगों की उत्साही प्रतिक्रिया। और आज़ादी का अमृत महोत्सव की कड़ी में आज के व्यक्तित्व हैं संजुक्ता पाणिग्रही। अब समाचार विस्तार से। राउरकेला इस्पात संयंत्र के मानव संसाधन विकास केंद्र में 23 और 24 सितंबर को लोडिंग सर्किट में शून्य विलंब शुल्क पर दो दिवसीय निष्पादन वृद्धि कार्यशाला का आयोजन किया गया। कार्यपालक निर्देशक वर्क्स श्री एस आर सूर्यवंशी ने उद्घाटन और समापन सत्र की अध्यक्षता की। इस अवसर पर मुख्य महाप्रबंधक सेवाएं श्री नरेश कुमार, मुख्य महाप्रबंधक प्रभारी H S M Shri Devvrat Dutta, मुख्य महाप्रबंधक S R M Rourkela Shri A K Arora, मुख्य महाप्रबंधक ट्रैफिक श्री ए के बेहरा, मुख्य महाप्रबंधक H R D C Sushri Rajshree Banerjee और अधिकारियों सहित कुल 35 कर्मचारी, जिनमें यातायात और कच्चे माल, raw material handling plant, hot strip mill, silicon steel mill, new plate mill, PPC marketing, CMO, R and C lab, CNIT जैसे संबंधित विभागों और भारतीय रेलवे के प्रतिनिधियों ने कार्यक्रम में भाग लिया। इस अवसर पर बोलते हुए श्री सूर्यवंशी ने निर्धारित फ्री टाइम के भीतर इनपुट और डिस्पैच सर्किट दोनों में रेलवे वैगनों के टर्न अराउंड समय को कम करने पर जोर दिया ताकि डेबिरोज को कम किया जा सके। उल्लेखनीय है कि RSP के सभी कच्चे माल रेलवे वैगनों द्वारा संयंत्र में लाए जाते हैं और विभिन्न अनलोडिंग इकाइयों में उतारे जाते हैं। इसी प्रकार रेलवे द्वारा प्लांट से तैयार उत्पादन भेजने के लिए वैगन उपलब्ध कराए जा रहे हैं। इसके लिए रेलवे के पास प्रत्येक रेक वैगनों का निश्चित बेड़ा के लिए एक निश्चित समय स्लॉट है, जिसे फ्री टाइम कहा जाता है, जिसके दौरान वैगनों को लोडिंग अनलोडिंग के बाद रेलवे को वापस करना होता है। यदि फ्री टाइम के बाद रेक वापस किया जाता है तो वे उन वैगनों पर डेमोरेज लगाते हैं जिन्हें विलंब शुल्क कहा जाता है।
सत्र वैगनों के टर्न अराउंड समय को कम करने और रेल प्रबंधन में चुनौतियों पर केंद्रित थे। इसके बाद शून्य विलंब शुल्क प्रबंधन और कार्य योजना तैयार करने से संबंधित मुद्दों पर चर्चा हुई। कार्य योजना में उठाए गए बिंदुओं पर सभी संबंधित विभागों के महाप्रबंधकों एवं विभागाध्यक्षों की उपस्थिति में चर्चा की गई। मुख्य महाप्रबंधक ट्रैफिक श्री ए के बेहरा ने उद्घाटन कार्यक्रम में उपस्थित लोगों का स्वागत किया, जबकि महाप्रबंधक T N R M Shri A Sunaini ने औपचारिक धन्यवाद ज्ञापित किया। कार्यक्रम का संचालन वरिष्ठ प्रबंधक H R D C Shrimati A Behera द्वारा किया गया। SAIL राउरकेला इस्पात संयंत्र RSP के खेल इकाई द्वारा Biju Patnaik hockey stadium sector 5 में आयोजित किया जा रहा है सत्रहवां ग्रामीण हॉकी टूर्नामेंट में लोगों की उत्साही प्रतिक्रिया देखी जा रही है। सुंदरगढ़ जिले की विभिन्न टीमों की प्रतिनिधित्व करने वाली कई प्रतिभाओं का कुशल प्रदर्शन हॉकी मैचों में देखा जा रहा है। विशेषतः हॉकी विशेषज्ञ और RSP के कोच इस क्षेत्र की असाधारण हॉकी प्रतिभाओं की पहचान करने के लिए मैचों पर पैनी नज़र रख रहे हैं, जिन्हें भारतीय हॉकी जगत का पालना माना जाता है। टूर्नामेंट में परिधीय क्षेत्रों की 80 टीमें भाग ले रही हैं। इस वर्ष यह कार्यक्रम SAIL द्वारा मनाए जा रहे जल संरक्षण माह के उपलक्ष्य में आयोजित किया जा रहा है। गौरतलब है कि मैच हॉकी इंडिया के नियमों के अनुसार नॉकआउट आधार पर खेले जा रहे हैं। टूर्नामेंट का आयोजन ग्रामीण हॉकी प्रतिभाओं को उनके खेल कौशल का प्रदर्शन करने के लिए एक मंच देने के उद्देश्य से किया जा रहा है। टूर्नामेंट का फाइनल मैच 29 सितंबर को खेला जाएगा। आज़ादी का अमृत महोत्सव समारोह के उपलक्ष्य में SAIL राउरकेला इस्पात संयंत्र ओडिशा के कुछ प्रसिद्ध और कुछ कम जाने माने हस्तियों पर समाचारों की एक कड़ी प्रस्तुत कर रहा है। आज के व्यक्तित्व हैं संजुक्ता पाणिग्रही। ओडिया कला और संस्कृति के आसमान में चमकते सितारों में एक संजुक्ता पाणिग्रही का जन्म 24 अगस्त 1944 को ओडिशा के बरहमपुर जिले में हुआ था। वह सर्वकालीन प्रख्यात ओडिशी नृत्यांगना थी। संजुक्ता पहली ओडिया लड़की थी जिन्होंने कम उम्र में इस प्राचीन शास्त्रीय नृत्य को अपनाया और इसके भव्य पुनरुत्थान को सुनिश्चित किया। प्रसिद्ध ओडिशी नृत्यांगना संजुक्ता पाणिग्रही ने जीवन भर ओडिशी के सच्चे रिवाज को बनाए रखा। समर्पित नर्तक ने भारत में ओडिशी नृत्य शैली को पुनर्जीवित करने और विदेशों में इसे लोकप्रिय बनाने में महत्वपूर्ण भूमिका निभाई। जब वह छोटी थी तो उनकी सबसे बड़ी उपलब्धि और उनके कैरियर का महत्वपूर्ण मोड़ उन्नीस सौ बावन में अंतर्राष्ट्रीय बाल फिल्म महोत्सव में उनकी जीत थी। उनका विवाह गायक रघुनाथ पाणिग्रही से हुआ।
उनके कैरियर का प्रारंभिक वर्ष चुनौतीपूर्ण था, लेकिन इस बीच उनके पति एक सच्चे गायक के रूप में उभरे और उन्होंने संजुक्ता के प्रदर्शन के लिए संगीत देना शुरू कर दिया। संजुक्ता को उनकी चरम प्रतिभा के लिए 1975 में भारत के चौथे सर्वोच्च नागरिक पुरस्कार पद्मश्री से सम्मानित किया गया था। संजुक्ता रघुनाथ की जोड़ी ने शानदार प्रदर्शन किया और दर्शकों को मंत्रमुग्ध कर दिया। 1976 में उन्हें संयुक्त संयुक्त रूप से संगीत नाटक अकादमी पुरस्कार मिला। उन्हें प्राप्त पुरस्कारों के अलावा संयुक्ता संयुक्त राज्य अमेरिका और यूके सहित विभिन्न देशों में सरकार के सांस्कृतिक प्रतिनिधि मंडल का भी हिस्सा थी। ओडिशी नृत्य की इस रानी को रानी का तिरपन वर्ष की आयु में 24 जून उन्नीस को ओडिशी नृत्य और संगीत के इतिहास में एक अपूर्णीय स्थान को पीछे छोड़ते हुए उनकी कैंसर से मृत्यु हो गई। आज के हिंदी समाचारों में बस इतना ही। नमस्कार।